हेलो एविबन आविल्कम यू और टो देश चैनल तोड़ी वर गॉंग तो स्टार्ट येश्ट इस को सबसे पहले आज समझेंगे तो जो यह कॉझेप्ट है यह यह एक टाइप का आइडिलाइजीशन है यह एक टाइप का अजमशन है जो कि हमारे दो subjects में काम आता है बात करेंगे वो दो subjects कौन कौन से हैं बट हमने कहा ये क्या करता है assume करता है किसी एक बात को और किस बात को assume करेगा नाम से पता चल रहे है कि इसका नाम है continuum concept यानि कि ये बात करता है ऐसे matter की जो continuous होता है या फिर आप कहें जो matter या फिर मास्क जो है किसी मैटर में अगर continuously या uniformly distribute है ठीक है ना continuously distribute है कि उसमें gap ही न रहे molecules के बीच में तो उसको हम बोलते हैं आपका continuous system और उसी system पे ही आपका continuum concept लागू होगा that means वो जो system है उसी system को define करता है ये continuum concept किस system को जो आपका matter है वो क्या होगा अगर continuous system है वो continuous system कब होगा matter तीन टाइप के होते हैं क्योंकि आपको पता है solid, liquid और gas और हमने कहा कि वो continuous system तब होगा जब हमारे पास molecule के बीच में gaping कम से कम हो तो हमें पता है solid जो है वो obviously continuous system है तो उसकी बात हम यहाँ पर नहीं करते हैं हम liquid और gas की बात कर रहे होते हैं simultaneously या respectively कहें हमारे दो subjects में किस-किस में fluid mechanics और thermodynamics में ठीक है तो अगर हमारे पास liquid है कहीं पर और हम चाहते हैं कि जो liquid है उसके जो molecule है वो पास पास रहें ठीक है न वो पास पास रहें एक distance होगी जिसके बाद continuum concept valid नहीं होगा ठीक है अगर हमारे क्योंकि solid में molecule पास होते हैं यह तो उसका nature है बट liquid और gas में जैसे ही हम आते हैं जैसे ही phase change होता है solid से liquid या gas तो liquid और gas में हम देखते हैं कि जो हमारे molecule हैं वो कई बार बहुत दूर भी होते हैं और कई बार पास भी होते हैं तो जब बहुत ज़्यादा दूर रहते हैं तो तब तो हमारा continuum concept applicable नहीं होगा अब वो limit क्या होगी वो एक बात अलग है वो डिपेंड करती है नूट्सन नंबर पर तो आईए समझें कि भी नूट्सन नंबर क्या होता है नूट्सन नंबर होता है lambda upon L lambda होता है mean free path mean free path और L होता है characteristic length characteristic length ठीक है कई बार उसको dial ले लिया जाता है कई बार length लिया जाता है depending upon क्या आपके पास condition है यहां पर आप generally देखें तो lambda का मतलब क्या होता है पहले हमें यह समझ रहा है important है क्योंकि इसी सही आप यह समझ पाएंगे कि जो हमारा system है वो आपका उस पर continuum concept valid है या नहीं है ठीक है तो इसको समझने के लिए आपका no reason number कहें या mean three path कहें वो यहां पर important होता है उसको समझ रहा तो mean three path वो है जब आपके पास दो particle ही किसी एक system में क्योंकि solid में तो collision नहीं होता liquid और gas में collision होता है ठीक है ना solid में ऐसा collision नहीं होता है कि कि किसी एक molecule से दूसरे molecule में momentum transfer हो और वो motion transmit करें बट liquid और gas के case में ऐसा होता है तो यहां पर बात आ जाती है mean three path की इसमें क्योंकि collision होता है और वो collision आपका visible होता है ठीक है solid में भी होता है बट वो बहुत negligible होता है अब बात करें कि यहां पर जो collision है जो टकराव है एक particle से दूसरे particle के बीच में तो जो consecutive collisions होते हैं उनके बीच में जो average distance होता है उसको हम बोलते हैं क्या mean three path उसी को हम lambda से represent करते हैं तो यहां पर depend यह कर रहा है कि अगर कोई भी दो particle है और उन दोने के दौरान उनके बीच में एक खास distance create हो रहा होगा और वो जो average distance है उसको हमने कहा वो है हमारा mean three path ठीक है तो यहां पर यह हमें समझ में आता है अब यह नुच्छन नंबर ही define करेगा आगे जाके कि कौन सा सिस्टम ऐसा है जिसमें आपका continuum concept valid होगा और किसमें valid नहीं होगा तो आएए आगे देखें कि हमारे पास continuum concept को समझने के लिए हमारे पास यहां पर दो सिस्टम होते हैं में और उन में से अगर आप कभी भी बात करते हैं किसी science की चाहे वो fluid mechanics है चाहे वो कोई भी branch है science की तो हमारे पास दो टाइप की approaches आती है एक तो आती है macroscopic approach दूसरी आती है microscopic approach ठीक है इसमें हमें यह जानने को मिलेगा कि कैसे हमारे पास जो भी हम study करते हैं चाहे कोई भी हम subject उठा रहे हैं हम हमेशा बात करते हैं macroscopic की, microscopic की हम बात नहीं करते हैं ठीक है न, microscopic की हम study नहीं करते हैं क्यूंकि हमारे पास macroscopic ही important होता है day to day life की problems के साथ deal करने के लिए कैसे इसी के लिए ही हमारे continuum concept भी है ठीक है अभी आपको पूरा समझ भाएगा कि continuum concept क्या है पर आपको यहाँ पर समझना पड़ेगा कि macroscopic क्या होता है उसके लिए तो यहाँ पर मैंने example लिया है दोनों का example लिए लिए macroscopic study का भी और microscopic और यह होता क्या है इसको हम यहाँ पर समझ लेंगे detail में देखिए सबसे पहला हमारे पास example यह है कि हमारे पास कोई ट्यू है और इसमें pressure gauge लगाया गया है यह pressure gauge क्या करेगा pressure measure करेगा किसी एक particular point पे ठीक है ना किसी एक particular point पे यह pressure gauge है और यह pressure को measure करेगा प्रेशर करेंगे तो यहाँ पर पास इस particular point पे मेरे को pressure measure करने का है तो मैं क्या करता हूं यहाँ पे मैंने pressure gauge लगाया और इस tube का pressure measure कर दिया तो यह होती है हमारी macroscopic approach क्यों है यह अभी बात करेंगे इस पर ऐसे हमारे पास मेरे पास कोई reason है ठीक है मेरे पास कोई reason है इस थरीके से और इस region के अंदर कुछ particle है gas के और gas के जो particle है इसी को ही हम बोल देते हैं बहुत दूर दूर है तो इसको हम बोल देते हैं rarefied gas ठीक है na rarefied gas example हमने समझ ले rarefied gas में क्या है molecule यह particle जो है वो दूर दूर है और यह use कहां पर होती है तो आपको यह भी ध्यान में रखना है जो हमारे पास हमें satellite launch करनी होती है उसमें जो rocket use होता है उसमें use होती है हमारी rarefied gases ठीक है तो वहाँ पर आपकी microscopic approach है राइट बट मैंने का जो normally हम थर्मोडानेमिक्स में वह हमारे macroscopic approach के अंतरकत आती है मतलब जो हम study करेंगे अपने subjects में mechanical engineering में वह mainly क्या होगा macroscopic के बारे में हम बात कर रहे होंगे ठीक है पूरी study उसी को लेके हुई throw out the subject अब बात हमने करी कि macroscopic क्या है तो macroscopic वह है जिसमें आप एक average study कर रहे होते हो क्या कर रहे होते हो average study कर रहे होते हूं तो हमने कहा कि molecule की average study कर रहे होते हैं तो average study ठीक, average behaviour देखते हैं आप molecules यह भी कैसे देखते हैं यहां यह पर average behavior अगर आप देखें तो macroscopic में हमारे पास continuous system होता है इसमें क्या होता है हमारे पास continuous system होता है continuous system मतलब यहाँ पर जो molecule है ठीक है ना उनके बीच में कम से कम gapping है देखें हमने बात करी थी अभी तक continuum concept की तो उसको define अगर मैं यहाँ पर करूँ ठीक है ना ताकि आपको समझ में आए ठीक है ना ताकि आपको समझ में आए ठीक है continuum concept क्या concept है इड अजूम्स अ कंटिनूस distribution of mass within the matter of system with no empty space ठीक है हमने का continuum concept वो है जिसमें हम किसी एक matter की बात कर रहे होते हैं जिसमें कि हमारा जो mass है ठीक है ना हम किसी एक matter की बात करते हैं जिसमें हमारा जो mass है वो क्या है continuously distribute है ठीक है ना ऐसा नहीं है कि उसके बीच में कुछ gap है ठीक है तो solid में तो ऐसा होने से रहा कि यहाँ पर कुछ gap रहे कम से कम ज्यादतर cases में कम से कम gap आपको देखने को मिलता है बट liquid और gas के case में ऐसा है इसलिए continuum concept liquid और gas के लिए valid है या फिर आपके irrespectively इन दो subjects के लिए valid रहता है ठीक है ना काम में आता है या फिर आपके ठीक है valid नहीं काम में आता है अब यहाँ पर बात यह है कि ठीक है continuum concept वो बताता है कि हमारे पास कोई continuous system है और हमने कहा कि macroscopic में जो हमारा system होगा वो क्या होगा continuous system होगा जिसके साथ हम deal कर रहे होंगे क्यों क्योंकि day to day life में ऐसे ही system हमारे साथ होते है में अगर आप मोटे-मोटे तौर पर कहें ठीक है मैं बहुत जादे cases की बात नहीं कर रहा है बट मोटे-मोटे तौर पर जो आप study कर रहे होते हैं वो continuous system होते हैं अब यह continuous system क्या है for example मैंने का जो tube है आपके पास ठीक है न किसी tire के अंदर जो tube रहती है उसमें हवा भरी हुई है अब उसमें जो यह हवा भरी है ठीक है तो यह pressure exert कर रही होगी तो हमने क्या कर रहा हमने density देखी इस particular point पे इस particular point पे मैंने density देखी तो मुझे देखी row 1 ठीक है इस दूसरे point पे देखी तो यह भी row 2 और यह देखी row 3 अब जो यह तीनों density मैंने देखी यह मुझे बराबर दिखाई देती हैं किसी macroscopic system में किसी macroscopic system यह continuous system में क्योंकि यहाँ पे जो हमारे देखें continuous continuum concept को आप ऐसे भी समझते हैं कि जो आपका continuum concept होगा उसमें आपको यह तो पता है कि जो आपका आप इसको ऐसे भी बोलते हैं कि it is a kind of idealization in which in which there is a description of matter there is a continuous description of matter और you can say जिसमें कि continuous description होने के साथ या फिर आप कहें कि जो हमारे पास matter है ठीक है ना उसके अंदर जो mass है वो continuous distribute है तो अगर वो continuous distribute है तो उसके हर एक point पे जो property होगी वो क्या होगी same होगी वो property क्या होगी same होगी और वो आप ऐसे भी कह सकते हैं कि वो space और time के साथ vary नहीं करेगी ठीक है तो same property होगी जैसे मानले की pressure है तो pressure सभी जोगा same होगा तो इसलिए हम यहाँ पे बात कर रहे थे continuous system की जो की हमारा continuum concept से निकल के आता है तो हमने क्या का continuous system में यहाँ पे हमने density देखी तो वो density क्या है सभी जोगा same है वो density क्या है same है तो यहाँ पे density one कहें two कहें three कहें किसी भी point पे आप देखें number of points पे देखें तो density same रही इसलिए हमने pressure got से सिर्फ एक point की आपने density measure किया जिससे की आपको प microscopic study microscopic study वो है जिसमें आप individual molecule पकड़ करके उस पे study करते हो और इसमें variables काफी जादे होते हैं जैसे x direction में आपने u velocity ले ली y में आपने v ले ली और आपने z में w ले ली अब इन six variables के साथ खेल करके आप क्या कर सकते हैं यहाँ पर किसी एक particular property को calculate कर सकते हैं देखिए यहाँ प density भी यहाँ पर हमने का same है तो अब इस pressure गौज ने किया कि pressure measure किया किसी particular point पर अगर आप इसी one point पर pressure भी देखते two point पर three point पर देखते तो वो सभी जोगा क्या होता same होता ठीक है न सभी जोगा same होता है कोई भी property आप लेख सकते हैं pressure density temperature राइट अब यह आपको समझभा है त discrete system discrete System more discrete system activate system मतलब discrete मतलब कि यहां पर हमारे molecule है यहां पर इक गूसरे से काफी दूर है उसी को ही हम आगे समझे तो यहां पे हमें एक चीज़ पत्ता सल गई की जो हमारी property है वो time और space के साथ बदलेगी नहीं और इसी continuous system ही हमारा apply होता है किवा जो हमने पढ़ा continuum concept, continuum concept और continuum concept क्या है, continuum concept is the idealization in which, ठीक न, kind of idealization in which the matter have a continuous description of mass within it, ठीक है और उसी के साथ-साथ and there is no change in property with respect to space and time while dealing with such concept और उसका value 0.01 से कम होना चाहिए, 0.01 से कम होना चाहिए, अगर आप चाहते हैं कि आपका system पे continuum concept अप्लाई हो या फिर आपका system है वो continuous system हो, अगर आपका system continuous system नहीं है तो इसका मतलब वो discrete system है वोहाँ पर आपके molecules का distance बढ़ चुका है और अगर molecules के बीच का distance बढ़ चुका है तो उसके लिए noxon number in मतलब की continuum concept तो invalid रहेगा और noxon number 0.01 से उपर होगा ठीक है तो वो कब होगा microscopic के case में समझ में आई बात वो होगा microscopic के case में सब देखिए जैसे हमने आपर बात करी density की ठीक है और हमने pressure भी बोला कि यहाँ पर क्या है same है इसी तरीके से microscopic में अगर आप देखें तो यहाँ पर जो density होगी वो इस the system और you can say कि जो यहाँ पर gaping है वो जादा है ठीक है यह भी बोल सकते हैं कि distance जो है वो बढ़ चुका है molecules के बीच में और साथ ही साथ वो properly distribute नहीं है ठीक है ना properly distribute नहीं है आपका system किसमे microscopic approach होने तो यह हमने कहा जब आप high altitude में जाते हैं वहाँ पर आपका microscopic approach काम आता है ठीक है और यह कब होगा इसकी सर्थ यह है कि इस पर continuum concept तो valid नहीं होगा क्योंकि mass आपका continuous नहीं है discrete system है और इसले इसमें notion number का value 0.01 से ज्यादा होगा ठीक है यहाँ पर यह यह चीज हमें समझ में आती है clear अब कुछ और point आगर आप समझें तो देखिए जैसे हमने यहाँ पर pressure measure किया हमने यहाँ पर pressure measure किया था तो हमें यह तो पता चलिया था कि जो हम pressure measure कर रहे हैं वह हमने सिर्फ और इसी point पर measure किया बट अगर मेरे को six variables के साथ जब आप calculation करोगे और वह आप same ठीक है जो आप किसी एक molecule के लिए calculation करोगे वह आप किसी दूसरे के लिए भी करोगे तब जाके आप सब का एक overall देखोगे कि average कितना रहा है हर एक individual molecule की study करके ठीक है तो यह बात आपको समझ में आई कि यहाँ पर जैसे आपने यहाँ पर pressure calculate किया तो यह तो large characteristic property होगी temperature calculate किया किसी thermometer से तो आप thermometer से किसी temperature को और किसी body का temperature measure करते हैं तो आप body के किसी एक point पे लगाते हैं उस thermometer μποाण on the network be help right कि आपको temperature मेशरा करना है तो हर molecule की kinetic energy वह भी extrapolate करनी पड़ेगी इंडिविज़ एन्डिविज़ell आपको वह भी time करनी पड़ेगी इसी तरीके से मे之後 क्रेशर मौली के लिए मेरे momentum calculate करना पड़ेगा, ठीक है, या फिर आपका है velocity calculate करनी पड़ेगी, ठीक, और velocity कितनी है, तीन velocities है, हर एक particle के लिए, तो यहाँ पर calculation काफी tough है, इसी ज़िए यह एक harder approach है, ठीक है, समझनारी बात, यह क्या है, एक harder approach है, तो आप लिख सकते हैं, कि जो macroscopic है, वो easy approach है, और easy approach है, और यहाँ पर bulk में study कर रहे हैं, ठीक है, एक point पर आपने study करी pressure की, और आपको पूरे bulk का pressure पता चलिए, इसी तरीके से, आपने यहाँ पर, यहाँ पर आपको हर एक individual molecule की करनी पड़ी, तो यहाँ पर आपको समझ में आता है कि यह क्या है, hard approach है, hard approach है, क्यों hard approach है, क्योंकि calculation hard है, क्योंकि इसलिए तो इसको बोलते हैं, microscopic को statistical approach भी आप इसको बोल सकते हैं, statistical study भी आप इसको बोल सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर आपको kind of statistics, जैसे आप calculation करते हैं, आप maths में पढ़ते हैं, वैसे ही आपको यहाँ पे भी calculation करनी होती है तो यह चीज हमें समझ में आती है अब बात आती है देखिए अब आगे हम समझें यह चीज को हमने यह समझा कि हमारे पास जो continuum concept है वो valid ही होता है किसके लिए केवल और केवल हमारे macroscopic approach के लिए या फिर कहें classical approach के लिए क्योंकि इसी approach को ही लेकर के हम हमारे subjects पढ़ते हैं जो की fluid mechanics और thermodynamics है ठीक है fluid mechanics और thermodynamics है हम यह मानते हैं कि जो भी liquid मेरे पास fluid mechanics में होगा या जो भी gas मेरे पास thermodynamics में होगी वो क्या होगी continuously distribute होगी ठीक है ना उसका जो mass है वो पूरे में continuously या फिर आप कहें बिना gap के साथ distribute होगा ठीक है ना कम से कब gap के साथ और आप ये कहें कि properly distribute होगा ठीक है या फिर आप ये भी कह सकते हैं कि वहाँ पर large number of molecule होगी अगर molecule कम होगे तो obviously बात ये ये कि वहाँ पर وہ microscopic बन जाता है ठीक है तो molecule आपके ठीक amount में होते हैं क्योंकि day to day life में आप देखते हैं कि आप जोगा आपका molecule रहता ही है unless कि आप high altitude में नहीं जा रहे हैं या फिर आप vacuum के साथ deal नहीं कर रहे हैं तो ये हमारे पास यहाँ पर सबज़ने आता है हमें macroscopic approach अब हमने बात करी कि continuum concept जो है और इसी को ही हम पढ़ते हैं ठीक है हम पूरी study जो करते हैं वो macroscopic पर based होती है अब बात आती है कि इन दोनों को हमने अभी देखा कि जो density है ठीक है अगर मैं किसी macroscopic की बात कर रहा हूँ ये macroscopic है मालिया ये macroscopic है तो इसमें तो अगर मैं यहाँ पर एक diagram बनाओ जिससे कि मैं continuum concept को समझ पाऊं दोनों approach के लिए ठीक है macroscopic और microscopic के लिए तो कुछ इस तरीके से diagram बनता है ये मालिया आपका एक इस axis में आपका density से आप show कर रहे हैं और यहाँ पर आपका है volume ठीक है density को आप यहाँ पर डेलम वाई डेल वी से भी show कर सकते हैं ठीक है कोई small density की बात कर रहे हैं आप किसी small specific volume या फिर कहें यहाँ किसी छोटे specific volume बे तो आप क्या कर रहे हैं अगर आप देखें तो आपके पास जो system 1 है ठीक है यह जो system 1 है इसमें कम molecule है rarefied gas का जैसे हमने example लिए तो इससे क्या हो रहा है कि कुछ molecule तो इधर जादा भरे हैं कुछ इधर कम है कहीं पे आप कहें कि बहुत जादा amount में है molecule और कहीं पे कम molecule है ठीक है तो इससे क्या हो रहा है कि कहीं पे density बड़ी है कहीं पर देंसिटी कम है कहीं पर कुछ है कहीं पर कुछ है तो इसलिए यह जो सिस्टम सेकंड है ठीक है यह जो सिस्टम सेकंड है इस सिस्टम को आप यहां पर समझ सकते हैं कि आपकी जो डेंसिटी है वो वैरी कर रही है क्या कर रही है वैरी कर रही है ठीक है दू को आगे macroscopic के लिए बनाएं तो यह जो macroscopic है इसமे यह हमारा system second है तो यह system हमारा बन गया system second के लिए ठीक है system second के लिए और system first के लिए कैसे बनेगा तो यहाँ density constant density क्या है constant है सभी यगा time और space के साथ तो यह है आपका system first और इसके लिए आप diagram बनाओगे CD9 ठीक है तो यह है आपका यहाँ पर हमें यह पता चला कि जो continuum concept है वो valid रहेगा कहां से कहां तक इससे आगे इससे आगे रहेगा ठीक है और यह हो गया हमारा यह हो गया हमारा microscopic distribution ठीक है यहाँ पर आपका जो continuum concept है वो valid नहीं है ठीक है ना continuum concept is not valid और जो दूसरी साइड है वहाँ पर यह हो गया आपका macroscopic approach या फिर आप कहें कि macroscopic system में इस तरीके से density vary कर रही है volume के साथ-साथ और यहाँ पर आपका continuum concept valid है is valid और valid है इसका मतलब notion number क्या है आप पर 0.01 से कम है और यहाँ पर क्या है 0.01 से ज़्यादा है तो हमने कहा था नूटसर नंबर कहें या फिर आप कहें जो mean 3 path है उससे ही आप बता सकते हैं कि आपके पास जो approach है वो मतलब कि आपके पास जो continuum concept है वो valid है या नहीं तो हमने जैसे कि कहा था कि हमारे पास जो microscopic approach है ठीक है microscopic system है वो क्या रहेगा वो ratified gas हो सकता है जिसमें हमने पता होता है कि नूटसर नंबर क्या होता है lambda upon l इसका मतलब कि जो lambda है उसका value अगर जादा हो जाता है ठीक है अगर जादा हो जाता है किस से l से l से बहुत जादा हो जाता है यहाँ पर तो क्या है lambda l से ज उतना जादा नहीं होगा अगर बहुत जादा हो जाता है तो तब आप बोलते हैं कि यहाँ पर आपका जो mean three path है mean three path मतलब है क्या mean three path मतलब यह है कि कि किसी एक molecule का किसी दूसरे molecule के बीच में जब collision हो रहा है ठीक है ना उसको हमने कहा दिया mean three path अब जो वो mean three path है उसका value हमने कहा कि अगर बहुत जादा हो जाए तो इसका मतलब molecules बहुत दूर है ठीक है ना कोलोजन का जो average distance हो गया कोलोजन के दौरान वो बहुत जादा बढ़ गया इसका मतलब वो कांसी गैस हो गया verified हो इसलिए यहां पर हमने कहा कि आप जो है आपका continuum concept valid है या नहीं वह आप दोनों चीछ से बता सकते हैं चाहें उच्छन नंबर है और चाहें आप compare कर रहे हैं आपने mean three path को characteristic length से ठीक है तो I hope यह समझ में आया होगा आपको यहां पर आप देख सकते हैं कि density change हो रही है vary कर रही है space और time के साथ साथ या फिर volume के साथ साथ ठीक है और kind of आप यह भी वह सकते कि specific volume के साथ साथ कि किसी particular volume पे कुछ और आपको density दिखाए दिती है तो किसी एक particular volume पे आपक जबकि आपके पास जो macroscopic system है जिसमें आपका continuum concept valid होगा उसमें ये पता चल रहा है कि जहां भी continuum concept valid होगा वहाँ पर space या time के change होने के साथ साथ space या time या फिर आप सिर्फ space कह सकते हैं या फिर specific volume के change होने के साथ साथ आपका क्या होगा जो आपकी property रहेगी वो same रहेगी property will not vary ठीक है space और time के साथ साथ property vary नहीं करेगी और यही आपका ठीक है ना property won't vary और इसी को ही आप बोलते हैं continuum concept यही आपका continuum concept है कि आपका जो matter है वो continuous description है मास का या फिर आपका है उसमें जो मास है वो continuously distribute है ठीक है ना continuous distribution है उसमें और उसमें कोई empty space नहीं है ऐसा होने के कारण property जो है वो आपकी space के साथ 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 ठीक है ना place के साथ साथ या फिर specific volume के change होने के साथ साथ नहीं बदनेती thank you for watching this video I hope आपको समझ में आया होगा कि continuum concept क्या है